वेल्कम बैक लिफ्टर्स अगर आपको पावर लिफ्टिंग कॉंपडिशन में हीवी स्कॉट करना है तो उसके पहले आपको आपके स्कॉट का अंध्रैक और वाकॉट मास्टर करना काफी ज्यादा इंपोटन्ट होता है इस वीडियो को अगर आप एंड तक देखोगे तो आप आपके स्कॉट के टाइम पर उसके अंध्रैक को और उसके वाकॉट को काफी कॉंफिलेंटली कर पाऊगे तो चलिए शुरू करते है तो सबसे पहले टिप होने वाली है कि अगर आप लोबर स्कॉट करते हो या फिर हा अगर लेवल पर नहीं रखना है जहां पर आपका बार्बल आपके निक के रिजन के आसपास आ रहा है विकास आप इस हाइट से बरावर आपके बार को आपके बैक की ओपर सेट नहीं कर पाते हैं और में अंध्रै करने की डाम पर आपको काफ रेस करके भी पीछा आना यह से मैं मेरे कॉट्स को इस भीर नहीं कार सकता हो नहीं दूसरी गलती जो बहुत सर लिफ्टस पर्त करता है वह यह है कि वो방 के बार्बल को सुपा बार्बल मतलब मतलब उनके रैक से काफ़ी दूर यह कady कृशिछ दू करते हैं व्यन दूशित जुपा सुपाः तह है प्लस वो मेकनिकली भी आपको जादे अधा अधाधे अधाधे अधाग करने के लिए तो इसके जगा पर आपको यह करना है अधाधे करने के समय आपको यह सोचने कि आप बारबल की नीचे जाके नीचे ओले फ्लोर को खुछ से दूर पुछ कर रहे हो विद अधाधे हैं तो आप जितने जादे आपके कोड्स की उसको उसको अधाधे कर पाऊगे प्लस उस वजह से आपका जो बारबल वेट है वो आ आप आगे स्कॉट नहीं कर पाऊगे तो इसको सही से करने का तरीका यह होने वाला है कि आप सबसे पहले बारबल की नीचे जाओगे पूरे बॉड़ी को आप बारबल के बराबर नीचे लोगे एधर से आपके को नीचे दवाओगे एंदें स्टेट खड़ रहोगे एंद आप मेरा कोट देवाट 10 देफिनेटली उसकर सकते हो तीसरी गलती जो बहुत सारी लिफ्टास करते है वो यह है कि वो अन्द्रैक करते ही पीछे आने की कुशिच करते है रश कर देते है इस चीज को एमटी बारबल पे को रोगे तो उसको मैनेज कर आओगे तेकिन अगर अगर आप इस रश के साथ ऐसे पीछ पीछ आओगे तो आप कैसे मैनेज कर आओगे इस वजह से आपकी आदे अंद्रैक तो इसी को स्टेबिलाइस करने में चले जाएगी जब एम अंद्रैक कर रहे है कि उचित अन्दरैक है तो इस तरीके से आप अंद्रैक हमेश्च थी स्टेप्स में होना ना चाहिए first step is going to be go under the barbell take your whole body under the barbell second step use your quads to stand up once you stand up wait there until the bar stabilizes and the third step is going to be your walkout आपको इसको बिल्कुल रशनी करना विकोज यही फांडेशन है आपके squat का लास्ट चीज जिसके उपर आपको specifically ध्यान देना है इसमें दो segments है पेला segment है कि जब आप बारबल को अन्द्राइक कर रहा हो तब आपके नीज कुछ इस तरीके से बेंड नहीं होनी चाहिए पिकास अपर स्ट्रुक्टरल सपोट कुछ भी नहीं रहा है आपकी बारबल को अन्द्राइक करोगे आपको सबसे बहले नीज को लॉक करना है लेक्स को स्ट्राइक करना है और उसके बाद फिर आप वोक ओड करोगे सेकेंड सेग्मेंट में आपको यह ध्यान देन है कि जब भी आप बारबल को अन्द्राइक करोगे आपको बहुत लंबे-लंबे स्ट्राइज ने लेने हैं पीछे लिए लिए अगर आपको इस वीडियो से कुछ चीज़े सीखनी के लिए मिली होगी तो अभी के अभी मेरे